आज हम पढ़ने वाले हैं धर्मवीर भारती जी का जीवन परिचय। देखिए, बिना किसी देरी के वीडियो को हम करते हैं शुरू। तो धर्मवीर भारती जी आधुनिक हिंदी साहित्य के प्रमुख लेखक, कवि, नाटककार, संपादक और कहानीकार थे। एक तो लेखक थे, कवि थे, नाटककार, संपादक और कहानीकार थे। इनका जन्म 25 दिसंबर को 1926 को इलाहाबाद में हुआ। जो इनका जन्म हुआ वहाँ 25 दिसंबर को हुआ, 1926 को इलाहाबाद में हुआ था। इनकी माता का नाम चंद्रा देवी था और इनका जो इनके पिता का नाम चिरंजीव लाल वर्मा था। और इनकी प्रारंभिक शिक्षा इलाहाबाद के T A V high school से आरंभ हुई। तो इन्होंने अपनी शिक्षा इलाहाबाद से ही की थी। कहाँ से? D A V high school से। और इन्होंने प्रथम श्रेणी में हिंदी विषय में एम ए किया तथा इनकी मृत्यु 4 दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे में हो गई। देखिए, आपको मेन पॉइंट यहाँ पर लिखना है, जैसे कि धर्मवीर भारती आधुनिक हिंदी साहित्य के प्रमुख ये लेखक रहे, कवि, सम, नाटककार, संपादक और कहानीकार थे। इनका जन्म 25 दिसंबर को 1926 को इलाहाबाद में हुआ। इनकी माता का नाम चंद्रा देवी था और पिता का नाम चिरंजीव लाल वर्मा था। और इनकी प्रारंभिक शिक्षा इलाहाबाद के D A V high school से प्रारंभ हुई तथा इन्होंने फिर प्रथम श्रेणी में हिंदी हिंदी विषय में इन्होंने एम ए किया और तथा इनकी मृत्यु 4 दिसंबर को उन्नीस सौ संतानवे में हो गई। यही आपको जीवन परिचय के अंतर्गत लिखना है। देखिए, अब हम देखेंगे इनकी रचनाएं। सूरज का सातवां घोड़ा, गुनाहों का देवता, ठंडा लोहा, नदी प्यासी थी। इसके बाद है स्वर्ण, स्वर्ग तथा पृथ्वी, चांद और टूटे हुए लोग, अंधा युग। तो देखिए, आपको दो रचना बताना है। या वैसे तो यहाँ पर बहुत सारी रचना है, लेकिन आपको दो रचना याद करना है, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम देखेंगे इनकी भाषा। तो इनकी भाषा सहज और बहुत ही सरल है। इन्होंने अपनी भाषा में बहुत ही सरल शब्दों का प्रयोग किया है। इन्होंने अपनी भाषा में खड़ी बोली का प्रयोग किया है और इसके अलावा मुहावरों, लोकोक्तियों तथा कुछ संस्कृत, अंग्रेजी देशज आदि शब्दों का प्रयोग किया है। देखिए, इनकी जो भाषा है वह सहज है और सरल है।
और इन्होंने अपनी भाषा में खड़ी बोली का प्रयोग किया है और इसके अलावा इन्होंने मुहावरों, लोकोक्ति तथा कुछ संस्कृत के शब्द, अंग्रेजी के और देशज शब्द आदि के आदि शब्दों का प्रयोग इनकी भाषा में इन्होंने किया है। इसके बाद इनकी शैली। देखिए, इनकी रचनाओं में कई प्रकार की शैली हमें देखने को मिलती है। पहली शैली है हमारी वर्णनात्मक शैली, नंबर दो है विवेचनात्मक शैली, नंबर तीन मनोवैज्ञानिक शैली, नंबर चार है भावात्मक शैली, नंबर पाँच है चित्रात्मक शैली और नंबर छह है हास्य व्यंगपूर्ण प्रतीकात्मक शैली। तो छह शैली इनकी भाषा रचनाओं के अंतर्गत हमें देखने को मिलती है। वर्णनात्मक शैली, विवेचनात्मक शैली, मनोवैज्ञानिक शैली, भावात्मक शैली, चित्रात्मक शैली और हास्य व्यंगपूर्ण प्रतीकात्मक शैली। देखिए फिर इनका साहित्य में स्थान कि इनका साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान है और आपकी रचनाओं के लिए हिंदी साहित्य सदा ही ऋणी रहेगा। देखिए इन्होंने अपने जो जीवन है, इस जीवन में जो भी हिंदी साहित्य के लिए इन्होंने जो कुछ करा उसके लिए इन्हें हिंदी साहित्य सदा ही इनका आभारी रहेगा और इनका ऋणी रहेगा। तो इनका साहित्य में एक महत्वपूर्ण स्थान माना गया है और आपकी जो रचनाओं के लिए हिंदी साहित्य सदा ही ऋणी रहेगा। तो ये था इनका साहित्य में स्थान। आप अच्छे से यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इनका। तो आप यहाँ से इनके जीवन परिचय का अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद इनकी रचनाएं यहाँ से ले लीजिए, इनकी रचनाओं का स्क्रीनशॉट। इसके बाद इनकी भाषा और ये रही इनकी शैली और इनकी रचनाओं में हमें चार छह प्रकार की शैली देखने को मिलती है और ये रहा हमारा साहित्य में स्थान। तो आप सभी का अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आज की वीडियो में हमने धर्मवीर भारती जी का जीवन परिचय, इनकी रचनाएं, भाषा, शैली और साहित्य में स्थान पढ़ा। तो आप इसे अच्छे से अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिएगा।